नमस्कार आप सबी का स्वागत थे सिक्रेट ड्रिम्स आफ लाइफ यूट्यूब चैनल पर आज में लेकिया आए हूँ सपने में भालू देखने का क्या अर्थ होता है और इससे आपको क्या फल प्राप्त होता है के बारे में कुछ जान करें भालू का सपना देखना आम तोर पर एक अच्छा संकेत है या एक ऐसा जानवर है जो ताकत और स्वतनता का प्रतिक है यह सपना बहुत ही अच्छा बहुत ही शुप सपना माना जाता है इसका अर्थिये होता है कि आने वाले समय आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है और जितने भी आपके परिशानिया चल रही थी और जितने भी आपके तंगी चल रही थी वो सारी दूर होगी और आने वाले समय में आपको खुशिया मिलेगी सफेद भालू का सपना यदि आप देखते हैं यानि कि पोलर बेर का सपना यदि आप देखते हैं बहुती अच्छा सपना माना जाता है बहुती शुब सपना माना जाता है यदि आपके सपने में सफेद भालू आपको दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह होता है कि आपको कही न कहीं से दन प्राफ्ट होने वाला है और आपके आर्थिक तंगी चल रही थी अब वो दूर होने वाला है और यदि आप नोकरी करते हैं उसमें आपको तरक्की मिलेगा सफलता मिलेगा और उचायों पे जाने का आपको एक नया आउसर मिलेगा जिसे पाकर आप बहुत ही खुशी से रहेंगे और खुश हो जाएंगे अपनी जीवन से यदि आप वेपार करते हैं और उसमें भी आपको बहुत ज्यादा मुनाफ़ा मिलेगा फाइदा होगा आपका समाच में नाम होगा मान समान बढ़ेगा कुल मिलाकर यदि सपने में सफेद बालू दिखाई देता है तो अच्छा ही होता है यानि की सूप होता है सफेद यानि की सांती का प्रतिक आपके जीवन में असांती हो रही है तो सांती आएगी यानि की पीस आएगा यदि आपके सपने में आपको ऐसा दिखाई देता है कि बुरा रंग का भालू यानि की ब्राउन कलर का भालू आपको दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह होता है कि यह सपना आपके लिए बहुत ही शुब माना जाता है यह सपना आपके जीवन में बदलाव लाएगा अच्छे बदलाव लाएगा आपको सफलता की ओर ले जाएगा और घर परिवार में खुशिया लाएगा और आपके रिस्तेदारियों में रिस्ता मजबूत बनेगा जितने भी आपने मुस्किलों का सामना किया है वो अब दू होगा और आने वाला समय आपके लिए अच्छा होगा मंगल होगा यदि आपके सपने में आपको ऐसा दिखाई देता है कि भालो चलता हुआ आपको दिखाई देता है दोड नहीं रहा बस चलता हुआ ही आपको दिखाई दे रहा है तो यह सपना भी बहुत ही अच्छा सप अपने में बालू चलता हुआ दिखाई देता है तो यह सपना आपके लिए भी बहुत अच्छा है आप बिमार थे वो अब आप स्वास्त रहेंगे और आने वाले समय में आप खुश रहेंगे आपका स्वास्त ठीक रहेगा बस आपको यह ख्याल रखना है कि आप अपने इस को याद कीजिए उनको धनिवाद कीजिए और आपका अच्छा ही होगा यह थी सपने में आपको खड़ा हुआ भालू दिखाई देता है बस हिलडूल नहीं रहा बस खड़ा ही है आपको दिखाई देता है तो इस सपने का यह अर्थ होता है कि आने वाले समय में आपको थो ऐसा करेंगे अगर यदि आप कारिया शुरू कर देंगे तो आपको नुकसान हो सकता है इसलिए यदि आपको घड़ा हुआ भालू दिखाई देता है तो आपको कारिया नहीं करनी चाहिए ये आपको संकेत मिलता है यदि आपको सपने में ऐसा दिखाई देता है कि आपको संतान है और संतान प्राप्त करना चाह रहे हैं तो ऐसा सपना देखते हैं तो जल्दी आपको गुड निउस मिलेगा या फिर आप कोई कारिया करना चाह रहे हैं तो उसको आप कारिया सुरू कर दीजिए आने वाले समय में आपको तरक्की मिलेगा आपका नाम होगा देखा तो भालू अपने बच्चे के साथ खेलते वे देखना बहुत ही शुब माना जाता है आपके जीवन में परिवर्तन लाएगा यदि आपके सपने में आपको ऐसा दिखाई देता है कि आप सपने में देख रहे हैं काला भालू आपको देख रहा है ऐसा सपना आपको दिखाई माना जाता है आप नोकरी करते हैं तो उसमें आपको तरक्की मिलेगा और यदि आप वेफार धंदा करते हैं तो उसमें आपको मुनाफ़ा होगा फाइदा होगा आर्थिक तंगी चल रही थी वो भी तंगी दूर होगी और यदि आपके मन में अपने घर परिवार में कोई मन मुटाफ चल रहा है तो वो भी हट जाएगा यदि आपके सपने में आपको ऐसा दिखाई देता है कि आप भालू को मार रहे हैं ऐसा सपना आपको आता है तो यह सपना भी आपके लिए बहुत ही शुप सपना माना जाता है बहुत ही अच्छा सपना माना जाता है जितनी भी आपको मुसीबते जेलना पर रहा था वो अब दूर होगा और आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा जितनी भी आपने काडिया में सफलता मिली है वो अब आपको सफलता मिलेगा यह लिए आपके सपने में आपको ऐसा दिखाई देता है कि भालू आपके पीछा कर रहा है और आप डर जाते हैं वो भालू आपको पीछा करता करता यह जा रहा है और आप भागते जा रहे हैं ऐसा सपने में आपको दिखाई देता है तो यह सपना थोड़ा बहुत असूप माना जाता है क्योंकि भालू का पिछा करते हुए देखने का आर्थ ये होता है कि आपको मुसीबतों का पहार तूटने वाला है यानि कि मुसीबते आने वाली है ऐसा सपने उक का संकेत होता है इसलिए आप कुछ भी कार्य करने से पहले आपको ध्यान रखना होगा सावधानी बरतनी होगी ऐसा नहीं करेंगे तो आपको आने वाले समय में दिक्कतों का सामना करना पर सकता है इसलिए सावधान रहे किसी पर भी जल्दी भरोशा ना करे ऐसा करने से आपको नुकसान होगा यदि आपको सपने में पांडा भालू दिखाई देता है तो इसका आर्ट ये होता है कि ऐसा सपना देखना भी बहुत ये शुप मानना जाता है पन सास्तर के अनुसार यदि किसी वैक्ति को ऐसा सबना आता है तो इस बात के और संकेत करता है कि आप अपने जीवन में मज़ा नहीं कर रहे यानि कि इंजोई नहीं कर पा रहे हैं लेकिन ये समय आपके लिए सिर चुकाने का नहीं है आपको उदास नहीं रहना है बस आपको इंजोई करने हैं अपने लाइफ में नहीं करेंगे तो आपको बस दुखी होना पड़ेगा अगर आप इंजोई करते हैं अपने लाइफ को अच्छी तरह से जीते हैं तो आने वाले समय आपके लिए बहुत ही खुशिया आएगी और आपके घर परिवार सारे खुश होएंगे यदि आप परिवर्तन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तयार हैं तो आप अपने जीवन को बहुत ही मौत पूर्णा मोर पर बदल सकते हैं और आप अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए अपनी ताकत का प्रयोग कर अपने जीवन को अच्छा और बहतर बना सकते हैं तो ये थी जानकारी के सबने में बालू देखने का क्या अर्थ होता है के बारे में कुछ जानकारी आशा करती हूँ आप सबको ये जानकारी पसंद आई होगी हमारे इस वीडियो को लाइक एंड शियर जरूर कर दिजेगा और चैनल को सस्क्राइब भी कर दिजेगा धन्यवाद